अब बात करते हैं स्टॉक्स जो फोकस में रहेंगे। अनुज, क्लियरली स्टॉक्स में कई सारे इंपॉर्टेंट न्यूज फ्लोज हैं, पोजीशंस हैं, तो आपके लिहाज से आज के बिग स्टॉक क्या होंगे?
बिल्कुल, देखिए आज के बिग स्टॉक्स की बात करते हैं फिर। आज के बिग स्टॉक्स में मैं चार बिग स्टॉक्स लेके चल रहा हूँ। सबसे पहले मैं लेके चल रहा हूँ A B F R L. A B F R L चार नहीं तीन actually. A B F R L को मैं न्यूट्रल लेके चल रहा हूँ क्योंकि A B F R L के नतीजे अच्छे हैं, लेकिन ये स्टॉक काफ़ी दौड़ चुका है। ठीक है, कल भी हायर लेवल से थोड़ा स्लिप हुआ था, लेकिन इंटरडे में कल भी काफ़ी ये शेयर दौड़ा था और अब एफ एन ओ बैन में आ गया है ये। तो इसमें किसी भी गैप अप में आप बाइंग करने से बचें, ठीक है ना। और अगर ये स्टॉक स्लिप करे तो शायद एक अच्छा मौका होगा। देखिए कितना चल चुका है ये स्टॉक पिछले एक दो महीने में। I think एक महीने का चार्ट लेकर आइए इसका, वो ज़्यादा ज़रूरी है। बारह महीने में तो खैर चला ही है, फोर्टी फाइव परसेंट के करीब भागा है, लेकिन एक महीने का चार्ट देखिए, हाँ तो ये चल चुका है काफ़ी। तो मेरे ख्याल से गैप अप में से बाय ना करें, अगर स्लिप हो तो एक अच्छा मौका होगा। दूसरा स्टॉक जो मैं लेके चल रहा हूँ इसी ग्रुप से, वो है हिंडाल्को। हिंडाल्को पर ग्रीन लेके चल रहे हैं क्योंकि हिंडाल्को में खबर पॉजिटिव है। हालाँकि सबको मालूम था कि ये आईपीओ आना है, लेकिन जो एक्सपेक्टेशन था उससे शायद ज़्यादा उस पर आ रहा है। सीएलएसए ने 770 का प्राइस टारगेट दिया है। आ, इसमें लिखा नहीं उन्होंने, इसको प्लीज़ लिखिए। कंपनी ने एनवाईसी में जो आईपीओ का आवेदन दिया है वो नोवेलिस के लिए, वो नाम लिखिए प्लीज़ उसको। और नोवेलिस के आईपीओ का price band 18 to 21 dollars पर शेयर है और इस हिसाब से नोवेलिस का मार्केट कैप होगा 10.8 टू 12.6 बिलियन डॉलर्स और नोवेलिस का वैल्यूएशन 7.7 टाइम्स टू 8.6 टाइम्स और हिंडाल्को की हिस्सेदारी का जो वैल्यू होगी वो 810 टू 940 मिलियन डॉलर्स के करीब और हिंडाल्को के एसओटीपी में नोवेलिस का वैल्यूएशन हो जाएगा 6.5 times F Y twenty six EV to EBITDA, तो इसके लिए पॉजिटिव है। एक फाइनल बिग स्टॉक आईआरसीटीसी, जिस तरीके से मैं बोल रहा हूँ कि एबीएफआरएल में गैप अप को चेज मत करिएगा, उसी तरीके से मैं बोल रहा हूँ कि आईआरसीटीसी के केस में गैप डाउन को चेज मत करिएगा। आईआरसीटीसी के Q4 के नंबर्स मिक्स बैग ही कहूँगा मैं। मार्जिन के मौके पर, के मोर्चे पर ज़रूर इन्होंने निराश किया है, लेकिन ये स्टॉक जो है वो ऑलरेडी थोड़ा सा गिर चुका है और ऑलरेडी यहाँ पर शॉर्ट पोजीशंस हैं, तो मुझे लग रहा है कि वो शॉर्ट पोजीशन शायद कवरिंग के लिए आएंगी, तो इसके लिए अगर बड़ा गैप डाउन हो तो उसमें शॉर्ट ना करें, इस चीज़ के लिए बचें यहाँ से।
तो तीन stocks Aditya Birla group share वैसे भी फोकस में रहेंगे। पहला A B F R L numbers पर, हिंडाल्को नोवेलिस की जो आईपीओ फाइल हो चुका है उस पर्सपेक्टिव के लिहाज से, और साथ ही साथ आईआरसीटीसी नंबर्स थोड़े से मिक्स्ड है, लेकिन इस पर आज नजरें रहेंगी। तो ये इनफैक्ट वो सभी ट्रेड्स जो आप रेडार पर रखेंगे। चलिए अब पैनल को इनवाइट करते हैं इस मंच पर और लेते हैं उनकी तरफ से आज के टॉप कॉल्स। और आज हमारा साथ देंगे राजेश सातपुते, मानस जायसवाल, प्रकाश गाबा, आशीष बहेती और प्रशांत सावंत। कुछ ही देर में हम हमारे फंडामेंटल गेस्ट को भी जोड़ेंगे, लेकिन पहले गुड मॉर्निंग गाबा जी, बताइए आज बुधवार के लिए क्या ट्रेड लेकर जाएँगे, क्या है टॉप कॉल?
गुड मॉर्निंग। आज के लिए जो टॉप कॉल है जिसमें मैं देखूँगा स्ट्रेंथ है, अगर मार्केट नीचे आता है, गिरावट आती है, करेक्शन आता है, वो इजी रहेगा। ट्रेड करना है इंदिरा गैस, ट्रेड करना है four hundred seventy one rupees fifty पैसे। इसमें अगर डिप मिलता है तो बाइंग का मौका रहेगा। स्टॉप होना चाहिए 462, तो करीब नौ रुपए का स्टॉप लॉस है। ऑन द अपसाइड जो टारगेट है करीब 485 के, तो डिप्स का एडवांटेज लेके लेना है, वरना नहीं।
ओके, तो चलिए ये हो गई गाबा सर की पिक आज की। एक बार हमारा पैनल स्क्रीन पर रखिए कि ये क्या लग रहा है धीरे धीरे सब छुट्टी पर जा रहे हैं, पैनल धीरे धीरे छोटा होता जा रहा है। मानस गुड मॉर्निंग। मानस आपकी trade?
Good morning Anuj ji, good morning Harshita ji, good morning everyone. तो देखिए सिंजिन में खरीदारी करने की राय रहेगी। uh, यहाँ पर आप करंट लेवल्स पे खरीदारी कर सकते हैं। आपके जो स्टॉप लॉसेस हैं वो 675 के रहेंगे और 710 जहाँ पर 200 दिनों का मूविंग एवरेज है वही आपके टारगेट होंगे। स्टॉक ने एक हायर बॉटम बनाया है तो उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ से एक रैली देखने को मिल सकती है। uh, इसके ऑप्शन में अगर ट्रेड करना चाहें तो और नेक्स्ट मंथ के ऑप्शन में ही ट्रेड लेना चाहिए। जून मंथ के सात सौ वाले कॉल ऑप्शन में आप एक ट्रेड ले सकते हैं। इस ऑप्शन में आप खरीदारी कर सकते हैं। प्राइस चल रहे हैं छब्बीस रुपए के आसपास के। करंट लेवल पे खरीदारी करिए, इक्कीस रुपए के नीचे स्टॉप लॉस लगाना है और इस ऑप्शन में चालीस रुपए के टारगेट।
तो सिंजीन, वैसे जाते जाते कल इसकी बात हो भी रही थी, तो एक अपॉर्चुनिटी दरअसल तेजी का साफ आइडेंटिफाई किया है मानस ने, एक बाय साइड का ट्रेड है। प्रशांत गुड मॉर्निंग, बताइए आपका trade.
Ji Harsha ji, Anuj ji, good morning, good morning to the panel. तो यहाँ पे अगर हम देखें कोल इंडिया में एक अच्छे ब्रेकआउट के बाद एक गैप पे कल सपोर्ट लिया है और जो डिप आई है उसमें वॉल्यूम्स कम है, तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक कंडीशनल बाय 488 की क्लोजिंग है, जस्ट दो पॉइंट ऊपर 490 के ऊपर स्पॉट प्राइस बाय करेंगे, स्टॉप लॉस रखेंगे चार सौ इक्यासी, फोर एटी वन और टारगेट होगा पांच सौ दस, फाइव वन जीरो।
Okay Ashish ji good morning, आपकी trade?
Morning Anuj Anuj ji, good morning Harshita ma'am. Anuj ji, मेरी जो आज की ट्रेड रहेगी वो यूएसएल में खरीदारी की सलाह रहेगी। कल परसों नंबर्स के बाद इसमें गिरावट देखने मिली थी और कल एक रिवर्सल वापस देखने मिला है। जिस हिसाब से कल वॉल्यूम्स थे, चार मिलियन शेयर्स के वॉल्यूम थे और उसमें भी सिक्सटी फाइव परसेंट के करीब डिलीवरी वॉल्यूम रहे, तो वो काफी इंप्रेसिव लग रहा है। हमें लग रहा है कि अब वापस इसमें एक अपटिक देखने मिल सकता है। तो 1165 का एक स्टॉप लॉस लगाकर खरीदारी की सलाह रहेगी। 1210 का पहला टारगेट, 1240 के सेकंड टारगेट के लिए।
तो यूनाइटेड स्पिरिट्स में एक अपॉर्चुनिटी और यहाँ पर तेजी की पोजीशन आप लेकर चले, 1240 तक का मोमेंटम दिखा सकता है ये particular counter. Rajesh Satpute good morning, बताइए आपका ट्रेड।
Harshada ji, Anuj ji, good morning and good morning everyone. Harshada ji, देखिए नजर जो है वो मेरी पेंट स्टॉक्स पे है, पीडीलाइट पे है। मुझे लगता है Asian paint, Berger paint, Pidilite, यहाँ पे ट्रैक्शन अच्छा है। तो अगर मुझे इसमें से एक चुनना है तो मुझे लगता है in that case I would like to go long in Asian Paint. इसका टारगेट करीबन 3000 के आसपास है। जैसे कि एसजीएक्स निफ्टी दिखा रहा है कि आज थोड़ा वीक खुलेगा तो obviously I am expecting Asian Paint हमें थोड़ा सस्ता मिलेगा कंपेयर टू यस्टरडेज प्राइस। तो Asian Paint is a buy, stop loss होगा 2870 का और टारगेट रहेगा 3000 प्लस का।
ओके, चलिए तो ये हो गई एशियन पेंट्स पर एक बाय ट्रेड। धर्मेश कांत जुड़े हैं हमारे साथ एक फंडामेंटल ट्रेड के लिए। धर्मेश जी गुड मॉर्निंग, आपके रेडार पर कौन सा स्टॉक?
या गुड मॉर्निंग अनुज, सारे दर्शकों को भी गुड मॉर्निंग। अनुज, जिस तरह से वॉलेटिलिटी मार्केट में एक्सपेक्टेड थी कि इलेक्शन से पहले आएगी तो वो आ चुकी है। मुझे लगता है इस लिहाज से थोड़ा सा डिफेंसिव में बेट लगाना पड़ेगा। वहाँ पर पब्लिक सेक्टर कंपनीज में जो लाइफ इंश्योरेंस है एल आई सी ऑफ इंडिया, वो काफ़ी अच्छा लग रहा। नतीजे काफ़ी अच्छे आए थे, 15-16 परसेंट के आसपास इनका ईयूएम ग्रोथ था, न्यू बिजनेस प्रीमियम में भी अच्छी ग्रोथ मिली थी और मैनेजमेंट का मानना है कि ये ग्रोथ आगे का जो ट्रैक्शन है मेंटेन रहेगा। कंपोजिट लाइसेंस मिलने की बात भी की उनके चेयरमैन ने, और अगर ऐसा होता है तो फिर अदर प्रोडक्ट फोरे का भी एक अपॉर्चुनिटी खुल के मिलता है। अगर बिजनेस के हिसाब से बात करें तो न्यू बिजनेस प्रीमियम का पैंसठ से छियासठ परसेंट मार्केट शेयर इनके पास ही है और वैल्यूएशन के मामले में वन फोर्थ पे ये ट्रेड करते हैं compare to private sector players. H D F C life, S B I life, इसके पी मल्टीपल्स को आप देखिए या इमीडिएट वैल्यू के हिसाब से देखिए तो वहां पर एक चौथाई पे मिल रहा है। तो एल आई सी इंडिया पे बाई करने की सलाह रहेगी। लंबे नजरिए के लिए एक साल के नजरिए से 1200 का स्टॉक प्राइस टारगेट निकल के आता है।
टर्म पर्सपेक्टिव के लिहाज से एलआईसी 1200 का टारगेट, थोड़े से डिफेंसिव ट्रेड्स पर फोकस और।